नवस्कार आप देख रहे हैं भारत समचार दोपहर वार में आपका स्वागता आज एक बहुत जोलंत विशय है कुंडा को लेकर कुंडा में कोहराम आखिर क्यों है ये सवाल उठा रहा है भारत समचार सवाल इसलिए उठा रहे हैं कि कल राजा भाईया के पिता जी राजा ओदै प्रताप सिंग को नजर बंद कर दिया गया भारत समचार लगतार सवाल उठा रहा है सवाल बहुत एहम हैं सवाल बहुत बड़े हैं सवाल ये सबसे बड़ा इंपोर्टेंट है कि क्या धार्मी का आयोजन व्यक्ति का मौलिक अधिकार नहीं है सवाल ये भी है कि क्या कोई अगर भंडारा करना चाहता है तो उसको प्रशासन से लिखी दनुमत लेनी पड़ीगी और क्या भंडारे को लेकर जो प्रशासन लॉजिक दे रहा है खासतोर से डीम साब का कहना है कि ऐसी कोई परंपरा नहीं रही है तो मुझे नहीं लगता है कि परंपरा के नाम पर भंडारे को रोकना प्रशासन का नैतिक अधिकार बनता है धार्मिक सोतनसरता का आखिर क्या मतलब है ये तमाम सवाल है जिन पर डिसकुशन करेंगे लेकिन सबसे एहम सवाल ये है कि आखिर मुहर्रम के लिए प्रशासन मुस्तायद है बनारस तक से फोर्स मंगाली गई है तो फिर भंडारे को लेकर प्रॉब्लम क्या है सवाल ये भी उड़ता है कि कास गंज में अगर दलित की घुर चड़ी को एक विशेश रास्ते से ले जाने के लिए प्रशासन बाकायदा प्रबंध करता है तो फिर उसी जगा तिरंगा यात्रा के लिए प्रबंध क्यों नहीं किया गया तिरंगा यात्रा पर रोक क्यों लगाए गई और यही सवाल कुंडा में भी बहुत लाजमी है बहुत प्रासंगीत है कि आखिर वहाँ पर इतनी भारी फोर्स की तैनाती है तो दोनों संपरदाए अलग-अलग रूट से या दोनों संपरदाए अलग-अलग टाइम से अपना धार्मी आयोजन क्यों नहीं कर सकते यह तमाम एहम सवाल है हमारे साथ खास महमान जूट चुके हैं आपसे परचे करा दें सबसे पहले डॉक्टर चंदमोन जो की बीजेपी के वरिश प्रोकता है चंदमोन जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है भारत समाचार में श्रीधर पाठक जी जो की एक्स डीजीपी है उत्तरप्रदेश पुलिस के आपका भी भारत समाचार में बहुत-बहुत स्वागत है खास तोर से उन दिनों में जब भंडारे का आवेजन हुआ करता था बंडारे का आवेजन लगतार कई सालों से होता रहा है लेकिन इधर वेकर दो-तीन साल से नहीं हो पा रहा है इनके अलावा अन्शू अस्थी कॉमरेस प्रॉक्ता के तौर पर अपना विचार रखेंगे अपने विचार गर्ष्ट करेंगे वह भी अपसे कुछी देर में जुड़ेंगे उनसे भी बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आगका दुपहर वार और देखते हैं कि कुंड़ा में कोहराम आखिर क्यूं मचा हुआ है इससे पहले की परिचर्चा की शुरुआत करेंगे आपको राजा ओदय प्रताप सिंह का बयान सुनवाना चाहते हैं कि आखिर उनका भंड़ारे को लेकर क्या मत है और शाथ ही साथ रशासन का बयान भी सुनवाना चाहते हैं DM का और SP का, DM शम्भु कुमार और SP देव रंजन वर्मा का भी बयान आपको सुनाना चाहते हैं, उसके बाद डिवेट की शुरात पर. DM में दूर करके लगा दिया, अब उनमें उनको अपति लग रही कि क्यों आपने दूर भी लगाया तो क्यों लगाया, अरे कोई सीमा है कि सड़क से कितनी दूर तब हनमान चाली था नहीं हो. पूरे जनपद में परवतेवार को मनाने में हम लोगों ने यह किया है कि बिगत बर्सों में जो परंपरागत कार्जकरम हुए हैं, उसकी अनमती दी गई है, उसके अत्रिक कोई भी कार्जकरम हुए हैं, उसके रोग लगी हुई हैं. कुंडा में बिगत बर्सों में यह समस्या रही कि मंदिर पे, हनमान मंदिर पे भंडाराय उजन करने के लोग परियास किये, बिगत बर्सों में भी रोका गया, इस बर्स भी ऐसे किसी भी धार्मिक गैर परंपरागत धार्मिक कार्जकरम पे रोक हैं, और कोई भी कानून उलंगन ना कर पाए, सांती विवस्था को भंगना कर पाए, जो पर्वतेवार के माहौल है, उसमें कोई खलल ना डाल सके, इसके लिए जो पुलीस की तैनाती की गई है, और सुबह से ही ड्यूटी लगी हुई है, और हम लोग ध्यान रख रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं, कि अब बाकि यहां के जो गूगल पतादगारी है, और हम लोग ध्यान रख रहे हैं, और मानी राजाजी से अब रहे हैं, तो किसी तरह की कहीं तरह की कोई अपरी यह वार्द अभी तक नहीं आई है, और बाकि जितने भी यहां के कर्मिशन के लोगें, उसमान प्राइक से अ डॉक्टर चंदमोहन का, जो की वीजेपी के अबरिश्ट प्राउक्ता है, चंदमोहन जी बहुत अहम सवाल है, सवाल यह है कि प्रशासन का जो लॉजिक है, उनका यह कहना है कि ऐसी परंपरार नहीं रही है, अभी थोड़ी देर पहले राजा उदय प्रताप सिंग का बय परंपरा सवाल है कि इतनी बारी फोर्स की तैनाती है, तो सिर्फ महर्रम के लिए क्यों है, अगर कोई भंडारा करना चाहता है, तो परंपरा के नाम पर प्रशासन को रोकने का क्या है उचित्ते है? प्रशासन की प्रात्मिक्ता हमेशा से कानून ब्रशासन काईम करना लॉइन ओर्डर बनाना रहा है, और वहां का प्रतापगड़ का प्रशासन उस जिम्मेदारी का निर्भन, अपने कर्तब का निर्भन कर रहा है, और उसके लिए जो आवश्यक कदम है उनको उठाय जा प्रिसासन के द्वारा पूरे प्रदेश में एक विवस्ता बनाई गई है कि कोई भी आयूजन जो बड़े इस तरह पर हो रहा है तो समवाद के द्वारा एक लिखित विवस्ता के द्वारा होना चाहिए वही बात है और प्रशासन लगातार आप आपने सुना भी होगा जी प्रसासल लगातार कह रहा है कि हम उनके संपर्क में हैं और विवस्ता बनी रहे, अमांचेंट काइम रहे, इसकी कोशिस लगातार हो रही है और उसी दिशा में सारी विवस्ताइं की गई हैं। अब से कुछ देर पहले श्रीधर पाठक जी से हमारी बातशित हो रही थी, श्रीधर पाठक जी ने यह कहा था, अभी उनसे यह भी जानना चाहेंगे, कि टेक्निकली शायद भंडारे के लिए पर्मिशन की जरूत नहीं होती है, अगर कोई जलूस निकाल रहे हैं उसके होता है, एस पी और जिला मजिस्टेट इस बारे में कंसल्टेशन करने के बाद लिखी तादेश जारी करते हैं, जहां तक भंडारे की बात है, बंडारा तो यह है कि 9 बजे से अपना शुरू हुआ, कुछ लोगों ने 11 के बाद ही वो शुरू होता है, 2-3 बजे तक खतम हो उनका रुख जाना चाहेंगे, वीरेन जी हमारे बहुत लाजमी से सवाल है, कि अगर इतनी भारी फोर्स तैनात है, तो क्या वो फोर्स सिर्फ एक वर्ग, एक समुदाय को खुश करने के लिए है, या एक समुदाय से ही उसको ऐसा लग रहा है कि लाइन और वहाँ पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा? सरकारों से वहाँ होता रहा है, फिछली समाजवादी सरकार रहे, उसमें राजा भाया मंतरी रहे, और इस सरकार में भी ये मंडारा आयुजित किया गया, अब इसके लिए पर्मीशन की जरूरत कहरा है, चली हमारे साथ आपको रुखना जाहेंगे, एस पी देवरंजन वर जी जुड़ गये हैं, देवरंजन वर्मा जी आप से बहुत एहम सवाल हमारा है, एक सवाल ये है कि आज जब एक यूख हनमान मंदिर में हनमान मंदिर में एक व्यक्ति दर्शन करने गया, तो इसको पुलिस ने रोक दिया, आखिर ये कौन सा अधिकार है पुलिस को रोकन करने जा रहा है तो यह आपको जिसकी में भी तूशना दी है और वहां मोके पर हम स्वें थे जिस व्यक्ति क्या पात कर रहे हैं उस व्यक्ति को वहां पर आया था वो राजा जी का प्रतिनीजी था और उससे बस यह बात की थी कि टीम साथ भी एक बार आ जाए तो हम सब सासन क्यों रोक रहा है भंडारा करने से इसलिए कि जो एक मिनट जो पुलिस पुलिस के जो नियम कायनून है कायदे कानून है उनके हिसाब से किसी जूलूज को परमिशन के लिए लिए लिखित अनुमत की जरूरत होती है लेकिन लेकिन भंडारे के लिए तो जरूरत नही मिलेगी और यह अभी नहीं यह पिछले तीन साल से उनको पर्मिशन नहीं दी जा रही है तो यह कोई की नई परंपरा की शुरुआत ना होने दी जा रहा हूं तो क्या प्रशासन मुझे इस बात से रोक सकता है कि आपके पिता जी या आपके दादा जी नहीं करते थे तो में अगर आप इसमें हजारों लोगों को भीड खटा करने की बात कर रहे हैं तो आपको पर्मिशन प्रशासन से ले नहीं पड़ेगी और प्रशासन का यह अधिदार की वो उत चीज की पर्मिशन दे या ना दे वो पूरी इसकितियों के आपलंग के उपरांस होता है अच्छा एक बात बताईए जब भारी फोर्स आपकी तैनात है तो फिर ऐसा भी तो हो सकता है इसलिए कि देखिए मौर्रम का जुलूस निकलता है लकनोव में भी निकलता है तमाम रूट डाइवर्जन्स किये जाते हैं और इसके साथ-साथ इस तरह की इंतजामात किये ज दोनों से कहा कि आप लोग एक कौमन समझावता लेकर के आईए उसमे बात आगे चले लेकिन दोनों पक्ष्णों के भी समझावता होने में समस्याइं आ रही है वो लोग समझावते को अभी तैयार नहीं हो पा रहे है प्रशाथा ने अपितर से पूरी कोशिश की है अच् प्रवाद प्रवाद करेंगे एक सवाल आप से पूछेंगे हमारे ब्यूरोचीफ विरेंजी जी आप पर पहले भी होता रहा है पिछली सरकारम होता रहा है तब अचानक इसके अनुमत की जरूरत क्यों पड़ गई है नहीं यह पहले नहीं होता रहा था यह 2015 ने यहां भंड करना है लेकिन उसके बाद से कभी भी पर्मिशन के लिए अपलाई नहीं किया गया और यह भंडारा प्राचीन नहीं है यह महज 3-4 सार पहले ही शुरू ही प्राचीन और नवीन से क्या मतलब क्या विप्राया क्या एक बात बताईए कोई धार्मिक आयोजन करनी के लिए उ उसके अंदर प्रशासन को यह अधिकार लेने का पूरा अधिकार है कि इसमें क्या उचित निर्णा होगा अच्छा यह बताईए कि उद्य प्रताप सिंग की नजरबंदी क्यों की गई है क्या धार्मिक आयोजन पर नजरबंदी प्रशासन की तानाशाही नहीं है यह यह और इसके बारे में आपको टीम थाफ जाज अच्छी तरह बता सकते हैं जी देवरेंजर वर्बा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद चंद मोहन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं चंद मोहन जी से विरेंजी जी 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 अब चंद मोहन जी आपकी पार्टी ने यह जो आज़न रुकवाद दिया है आपकी सरकार में उमीद नहीं थी कि जुलूस अच्छे से निकले और भंडारा रोग दिया जाए तो जो हिंदुत वादी सरकार है उसके इसे विचारधारा को कहीं यह ठियस नहीं लगती इससे बीरेंजी यह सरकार पूरी तरीके से सबका साथ सबका विकास की सरकार है उत्तर प्रदेश में अमंचैन काईमर है उसकी सरकार है और उत्तर प्रदेश में कावड यात्रा भी निकले और उत्तर प्रदेश में महरम का जलूस भी निकले यह उसकी सरकार है और सरकार की जिम्मेदारी है कि समी पर्वतोहर यथावत हो और परंपरा के अंसार हो भंडारा हो भंडारे खूब हो रहे हैं जगे जगे हो रहे हैं लेकि भंडारे जो है प्रसासन के साथ में प्रसासन के साथ में कॉडिनेट करके और प्रसासन के साथ बिवस्ता बना के और उसके लिए जो आवश्यक विवस्ता हैं वो प्रसासन करेगा प्रसासन ने कहा है आप भारत समाचार पर अभी आकर वहां के कप्तार ने आप से बात किये भारत समाचार से सारे पच्छों को इस पच्छ किया है आप जिलादिकारी जी से बात करेंगे वो भी सारे विशे रख अन्शु जी आपका बहुत बहुत स्वागत है अन्शु जी आप से पूछना चाहेंगे अभी स्पी से बात हो रही थी उनका चाहिना था कि चुकि धारा 144 लागू की गई है इसलिए वहां पे नजरबंदी की गई है वहां पे इतना बड़ा भंडारा उसको उसके आवेजन क की अनुमत नहीं दे सकता अभी श्रीधर पाठक जी भी यही बोल रहते हैं कि बंडारे के लिए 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 प्रताब गड़ में ही ऐसा क्यों हो रहा है निशित तोर से देखे राजा भीया वहां के सर्मान नेता हैं सभी वहां के जो पिछड़े गरीब हैं वो सब्मान करते हैं और हमेशा उनके साथ खड़े रहते हैं इस सरकार को हर एक निरणय में राजनीत सुचती है कि इनका कहीं राजनेति नुकसान दिखेगा तो ये भगवान की बात नहीं करेंगी राजनेतिक आउसर इनको लाब मिल लाओगा तो ये बराम बराम सुरू कर देंगे तो सिर्फ इसलिए कि भंडारा कोई मूमिन नहीं होता भंडारेगा भंडारा उनका अपने इस्थान पर हो रहा था मैं ये जानना चाहरा हूँ इसमें सबका साथ सबका विकास कहां पर है जुलूस निकल रहा अच्छी बात है भंडारा भी तो हो सकता है भंडारा होने में लोग आएंगे लोग जाएंगे उसमें आखिर प्रशाशन को आपती क्या है असल में सच्चा ही यही है रमन जी की आप देखिए अब हिंदूओं का भी वर्गी करण सुरू कर दिया है भारती जंता पार्टी ने जो इनकी पार्टी के हिंदू हैं वो हिंदू हैं वो कोई ध राजनेतिक मकसद के लिए वो सारी बाते करते हैं जो इनके राजनेतिक हित में हो इतनी बड़ी स्वार्तिकी राजनी जिसमें धर्म को भी रोका जा रहा है यह ताना शाही रविया है बीजेपी की सरकार का डॉक्टर चन्मोहन जी आप से जवाब चाहेंगे देखें मैं अन्सु अवस्ती जी से कहूंगा कि यह प्रताबगड जाएं और प्रताबगड में कॉंग्रेस के एक बड़े नेता हैं इनकी बिधायक भी है वांकी तो उन प्रमोतिवारी जी हैं तो प्रमोतिवारी जी जाएं और इस समस्या के समाधान के लिए प्रसासन के साथ बात करें और समाधान करें अंसु अवस्ति जी प्रमोतिवारी जी के साथ जाके करें और बात करें समाधान करें चर्चा से कौन मने कर रहा है बहुत अच्छा मैंने का आप जिसको चाहें उसको नजरबंद कर दें जिसको चाहें उसको जब चाहें छोड़ दें यह तान ताना साह मतलब कौन है सब जानते हैं साम कौर्ण वजे आते कह देते आप नोटे एक बंद या इनलीगल से टेंडर हो गए, आते हैं अचानक से कह देते कि इस देश के लिए नहीं चलेगा, कौन खाएगा क्या पियेगा क्या पहनेगा यह तैबी जैपी करेगी? चलिए श्रीधर पाठक जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं श्रीधर पाठक जी एक बहुत आयम सवाल और इसके बाद विरेंजी के पास जाएंगे श्रीधर पाठक जी लखनाओ में मेरी जहां तेक इन्फॉर्मिशन है कि जब महरम का जुलूस निकलता है तो एक विशेश वर्ग जब एक विशेश प्रकार के जंडे लेकर चलता है तो उन इलाकों से होकर जब गुजरता है वो जुलूस जिन इलाकों में विवाद होने के चांसे रहते हैं श्रीया लोगों के इलाके से वहां पे जंडे को फोल्ड कर दिया जाता है तो ये इंतजामात भी प्रश अगर जैन्विनली कोई एफ़र्ट करता तो नहीं बिल्कुल चाहिए रहे हैं भंडारा कोई खासी नहीं होती है सामान तौर पर यह ज्यारा बज़े से ले करके दो बज़े तक की भीड होगी ये तो मैं नहीं जानता और भंडारा कहां लग रहा था हमें लगता है जब व वो लोग बेहतर जानते होंगे तो उस पर टिपड़ी करना उचित नहीं है लेकिन ब्यापक ब्यवस्था की जा सकते थे विरें जी देखिए प्रिवेंटिव मेजर के नाम पर ऐसा लगता है कि साहद अधिकारी चूक कर गए हैं क्योंकि यह मामला ना कहीं विवाद में थ सब दोजार पंद्रा से स्पी ने खुद काग बंडारा हो रहा चौथा साल था चलता रही ता यह अचानक बवाल बन गया है और यह बवाल देखिए तमाम सारे सवाल खड़े करता है चंद मोहन जी की पार्टी को जब राजसभा में विधान परिशद में राजा भाया का लेना होता है तब तो वहां खाना खाने भी चले जाते हैं वो पूछकार के ओत भी ले लेते हैं लेकिन इनके पिता जी के भंडारे को उनको घर में नजर बंद्द कर दिया गया उनके भंडारे के पर रोग लगा दी गी तो यह जो स्थानियी प्रशासन को जो आवश्यक लगा है वो कदम उठाए हैं आधर्णिय राजा साथ वहां के सम्मानित हैं उनको प्रसासन का सयोग करना चाहिए प्रसासन के साथ में विवस्ता बनानी चाहिए अंशु अलसी जी अगर एक आदमी अपने मंदिर नहीं कर पा रहा है धार्मिक सुतंतरता का मतलब बीरेंजी आप भी जानते हो रमण जी जानते हैं हम समय लोग जानते हैं अरे आपके राज में देख रहे हैं ना आपका राज है ने ने हमारे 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 देखे राज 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 कानून का है बाबा साथ भीमरा उमेट करके बनाए हुए कानून का राज है राज राज किसी का नहीं राज किसी का नहीं है किसी का नहीं और कानुन सम्श विश्था चन्दमोहन जी राम राज में चुकि पहले आप लोग बोलते थे जंगल राज था आए तो राम राज में सुन्दर कांड का पार्ट परताब घर में नहीं हो रहा है राम की पूजा नहीं हो पारी है आपकी जरकार की मैसेज देखी इसका बड़ा जाएगा चन्दमोहन जी अगर प्रशासन कोई वे आउट निकालता तो डेफिनिटली थोड़ा सा खराब मेसेज नहीं जाता और दोनों संपरदाये दोनों धर्म अपने अनौईयों के साथ अपना अपना धार्मिक आयोजन कर सकते थे क्या आप आपको नहीं लगता। और सामरे की मिल रहा था प्रधान मंत्री को खतरा है गड़्ना मत वो सुगर हो जाएगी यह क्या क्या हो रहा हनुमाज जालिशा का पाट करो बंदर भाग जाएंगे बलब इस सरकार में इस तरीके से हिंदु धर्म को बद्रानाम किया जा रहा और परिभाशित किया जा रहा है यह दुर्भाग यह कि इस तरीके से उंनों सोचाा था कि सरकार की आने के बाद हो सकता कुछ ऐसा हो लेकिन आज इनकी कल मुसलमानों के काले लेज हैं यह काले अंग्रेज हैं काले अंग्रेज जो सफेज छोड़के चले गयते और यह चोड़के यहां पे जुर रहे गए वह यह शाशन करने की इनकी नीते धर्म अंधर्म की भावनाओं में बैका कर आज फिर से इनकी भावनाओं की कलाई खुली है अच्छा विरेंज जी एक बहुत इंपोर्टन सवाल है विरेंज जी सवाल यह है कि लाइन और्डर मिंटेन करने के नाम पर उद्य प्रताप सिंग राजा उद्य प्रताप सिंग को नजर बंद कर दिया गया चलिए उन्होंने अलान किया था कि वो बंडारा करेंगे लेकिन बंडारा करने के पहले उनको नजर बंद कर दिया गया एक बात बताईए जो जुलूस निकालने वाला वर्ग था उस वर्ग से भी एतियातन कोई नजर बंदी हुई या उस वर्ग का प्रमले में अती उत्सा में या अती सत्कर्टा में बड़ी चूक कर गया है जब कोई विवाद ही नहीं था समाने रूप से कर चीज़ चल रही थी तो वहां पर नजर बंदी करना भंडारे पर रोक लगाना इसकी जरूरत नहीं थी थोड़ी सतर्टा बरत कर बातचीत करकर र अखरी आखरी आकरी रियक्षन लेते हैं चन्दमहणजी से चन्द महन जी इसलिए कि अगर प्रशासन नहीं करा पा रहा है मैलेज तो ये प्रशासन के नकामी है और दूसरी तरफ तोड़ा मनुबल भी डाउन होता है जो अपना धर्म उनको लगता है कि हम अपना धर्मन आ नहीं पा रहे हैं हमको इस बात की भी आज़ादी नहीं है आकरी रेक्शन आपसे देखे रमन जी मैं आपसे फिर वही कहूँगा कि प्रदेश में सांती विवस्ता काइम रहे हमारे छेतर में सांती विवस्ता काइम रहे ये हम सबकी सामविक जिम्मेदारी होती है और उसमें प्रशासन के साथ में सहयोग करना और बिवाद से बचना ये बहुत आवश्यक है और प्रिसासन ने एक बिवस्ता दी है और प्रिसासन ने बिवस्ता दे कर उसके लिए क्योंकि महरम का जलूस भी निकलना है तो महरम के जलूस को लेकर एक बिवाद ना पैदा हो इसकी कोशिस की गई है और उसमे अगर प्रशासन की कहां तक की नयतिकता है आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद रुक्तिक छोटी से ब्रेक के लिए नमस्कार का एक ट्रूल वे नमस्कार